हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं फिर आप लोग के लिए इंस्टेंटली स्वीट डेजर्ट लेके आई हूँ। बहुत ही इंस्टेंटली है, यम्मी है, सुपर डिलीशियस है, बिना गैस जलाए, बिना कुछ काटे छिले, बिना पकाए, बिना मिक्सी चलाए, इतनी सुपर डिलीशियस रेसिपी आप घर में बना के रेडी कर लोगे। खाने में बहुत ही यम्मी है दोस्तों, इतनी इतनी सुपर सॉफ्ट है कि मुंह में माखन की तरह घुल जाएगा दोस्तों। मार्केट से महंगी रेसिपी हम घर में बनाएंगे, वो भी कम खर्चे, कम लागत, कम पैसे में दोस्तों। बहुत ही टेस्टी है। अगर आप यही रेसिपी मार्केट में लेने जाओगे तो बहुत ही कॉस्टली पड़ती है। तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, पाँच रुपये के पार्ले जी बिस्किट से हम इतनी महंगी मिठाई घर पे बनाएंगे। वाकई बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। और ये जो बिस्किट है काफ़ी पुरानी है, इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इससे कोई भी मिठाई की रेसिपी बनाइए, चार चांद लग जाएगा और इंस्टेंटली बन जाता है, कोई तामझाम नहीं और कम खर्चे में बनता है दोस्तों। बच्चों को भी ये बिस्किट बहुत ही पसंद है क्योंकि इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही बढ़िया है। अपने बचपन में हम भी इसे खाया करते थे दोस्तों। चाय में डुबो डुबो के खाते हैं सब, या दूध में जो छोटे होते हैं दूध में डुबो डुबो के खाते हैं, बहुत ही हेल्दी होती है बच्चों के लिए। तो आज इसी से मैं स्वीटनेस रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आ जाएगा ये वीडियो, दिल को छू जाएगा, अच्छा लगेगा दोस्तों, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी ऐसी अच्छी इंस्टेंट स्वीट रेसिपी के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं ये रेसिपी कैसे बनती है। तो सबसे पहले इस चार पैकेट, यहाँ पे पाँच रुपये के मैंने चार पैकेट लिए हैं, तो इसको हम सबसे पहले काट के एक अलग बर्तन में ले लेते हैं। लीजिए दोस्तों, सारे बिस्किट के पैकेट को हमने काट के निकाल लिए हैं। अब यहाँ पे एक ठो बॉल हम ले लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने फुल फैट क्रीम वाला दूध लिया है, क्योंकि फुल फैट क्रीम वाला दूध लेने से इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आएगा, एकदम मावा का आएगा। तो बस करना कुछ नहीं है, सबसे पहले सारे बिस्किट जो हैं ऐसे डुबो डुबो के आप अलग बर्तन में रखते जाइए। जितने भी सारे बिस्किट हैं हम ऐसे करके डुबो के रखते जाएंगे, ऐसे झटक झटक के दूध। बस दूध नहीं देना है, सिर्फ भिंगा भिंगा के हमें ये बिस्किट को रखना है दोस्तों। ये लीजिए दोस्तों, बिस्किट को हमने भिंगो के एक अलग से बर्तन में रख लिया है सारे बिस्किट को। कुछ बिस्किट टूट गए हैं क्योंकि बिस्किट वगैरह सब बहुत सॉफ्ट होते हैं, पानी चाहे दूध सब में जाते ही गीले हो जाते हैं तुरंत। तो बस इसको दो मिनट के लिए हमें ढक के रखना है और इसी दूध का हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, तो इसको भी हम ढक के साइड रख देते हैं। दो मिनट हो गए हैं, इसको हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए बढ़िया से जो बिस्किट है हमारी दूध को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिए, ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों एक चम्मच करीब सबसे पहले हम इसमें घी डाल देते हैं। घी डालने से इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा, साथ में इसमें अच्छी सी साइन भी आएगी। तो एक चम्मच आप घी ज़रूर ऐड कीजिएगा।
अब हम इसको इसी चम्मच की सहायता से घी और जो बिस्किट है, बढ़िया से पहले इन दोनों को हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, बढ़िया से दोनों एक दूसरे में मिल गए हैं घी और हमारे बिस्किट। तो अब हम इसमें सबसे पहले दोस्तों हाफ़ स्पून करीब यहाँ पे इलायची है। इलायची मिठाई वगैरह सब में बढ़िया टेस्ट फ्लेवर देता है तो इलायची का पाउडर हमने इसमें डाल दिया है और इसमें अलग से फ्लेवर देने की आवश्यकता है दोस्तों। अगर आप प्लेन बिस्किट से पेड़ा बनाओगे, मिठाई बनाओगे तो इसमें बिस्किट का फ्लेवर आएगा, इसीलिए दूसरा फ्लेवर इसमें ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है। अब यहाँ पे डेढ़ चम्मच करीब मिल्क पाउडर है दोस्तों, इससे भी एकदम मावा जैसा आपका जो पेड़ा है बिना मावा के यूज़ किए हुए होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डेढ़ चम्मच करीब डेसिकेटेड कोकोनट नारियल है, नारियल का बुरादा तो इसको इसमें देना ज़रूरी है। अलग से कोई फ्लेवर आप ऐड करोगे तो पता नहीं चलेगा, कोई भी पकड़ नहीं पाएगा कि ये बिस्किट की मिठाई है दोस्तों, इतना टेस्ट और फ्लेवर बढ़िया आता है दोस्तों। इसको हमने जो बिस्किट है मिक्सी के जार में इसको ग्राइंड नहीं किया है तो इस बात की टेंशन मत लीजिएगा कि इसमें गुठली, लम्स वगैरह सब होंगे दोस्तों, बिल्कुल नहीं होंगे। आप चाहो तो इसमें चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए दोस्तों कोको पाउडर को भी ऐड कर सकते हो, बच्चों को चॉकलेटी फ्लेवर बहुत ही पसंद आता है तो आप कोको पाउडर डाल लीजिएगा। मैं इसको सिंपली जैसा बाबा धाम जैसा ओरिजिनल पेड़ा वगैरह सब होता है ना, वैसा ही कलर का रखना चाह रही हूँ, इसीलिए इसमें चॉकलेटी फ्लेवर ऐड नहीं कर रही हूँ कोको पाउडर। चीनी का पाउडर है दोस्तों तो चीनी का पाउडर ऐड कर रही हूँ। बिस्किट वगैरह अपने आप में ही काफ़ी स्वीटनेस से भरे होते हैं, मिल्क पाउडर भी काफ़ी मीठा होता है, इसलिए मिठास आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा सकते हो। यहाँ पे चम्मच की सहायता से नहीं होगा, यहाँ पे मुझे हाथ लगाना पड़ेगा इन सबको गूँथने के लिए कि मैं हाथों से इसको गूँथ रही हूँ, ये बढ़िया से गुथा जाएगा। और जितना दूध हमने बिस्कुट को भिंगा भिंगा के रखा था उतना ही लगा, ऊपर से मैंने एक चम्मच भी इसमें दूध ऐड नहीं किया है। तो इसको अच्छे से गूंथ लेते हैं, एकदम डो के फॉर्म में इसको रेडी कर लेते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, बढ़िया से ये डो के फॉर्म में रेडी हो गया है, कोई भी परेशानी नहीं आई है। बढ़िया से ये चिकना हो गया और इसकी शाइनिंग भी बहुत बढ़िया है। लगभग यहाँ पे अढ़ाई स्पून चम्मच ही हमें दूध लगा है, दूध भी इसमें ज़्यादा नहीं लगता है। अब हम इसकी बढ़िया सी मिठाई बना के रेडी करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आप हाथों को घी से ग्रीस कर लीजिएगा और छोटी बड़ी जैसी आपको इच्छा है उस तरह का पेड़ा आप बना के रेडी कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का लिया है, ये देखिए बढ़िया से ये बन जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं होता है। ये देखिए, और खाने के ऊपर मीठा खाने की क्रेविंग हो रही है और बाज़ार से भी नहीं लाना है और एकदम बढ़िया मिठाई खाना है, कुछ डिफरेंट फ्लेवर वाला, तो ये बेस्ट है। कम खर्चे में बढ़िया आपको मिठाई खाने को घर पे ही मिलेगा, बाहर बाज़ार में एक पैसा भी आपको नहीं देना पड़ेगा दोस्तों।
ये देखिए बढ़िया से ये गोला हो गया है। इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे हम, क्योंकि पेड़ा बना रहे हैं ना। तो ये देखिए चिपटा कर दिया है। अब यहाँ पे चौको चिप है, आप चाहो तो ये देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे चौको चिप है, आप चाहो तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो गार्निशिंग के लिए, लेकिन मैं एक छोटा सा चॉकलेटी चौको चिप ले रही हूँ। और ये देखिए यहाँ पे मैंने पुट ऑन कर दिया है और इसको थोड़ा सा हम हाथों से प्रेस कर देते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से ये पेड़ा का शेप बन गया है और चौको चिप देने से बच्चे भी इसे आराम से ईजिली बड़े भी खाएँगे। बहुत ही टेस्टी और डिफरेंट फ्लेवर वाला ये कम मेहनत में हमारा रेसिपी है। तो ऐसे करके मैं सारे तैयार कर लेती हूँ पेड़ा। तो ये लीजिए दोस्तों, इंस्टेंटली दो से तीन मिनट में आपका बिस्किट से, सिर्फ पाँच रुपए की बिस्किट से आपका ये पेड़ा बनके रेडी हो गया है। आप अगर अपने गेस्ट को भी ये सर्व करने के लिए दोगे तो वो पता नहीं लगा पाएँगे कि ये बिस्किट की पेड़ा है दोस्तों, क्योंकि देखने में आप देख ही सकते हो, मैं चारों तरफ दिखा दे रही हूँ, कोई नहीं पकड़ पाएगा कि ये बिस्किट का पेड़ा है। तो एक बार इंस्टेंटली आप ये बनाइए दोस्तों, एकदम टेस्ट जो है इसका डिफरेंट फ्लेवर है और बहुत ही सस्ती है, चीप है, क्योंकि घर में ये बनी है, लेकिन मार्केट से महँगी मिठाई है, क्योंकि इसमें आपका प्रेम है, आपने जो अपने परिवार के लिए बनाया है दोस्तों अपने हाथों से, तो पूरी मिठास इसमें है दोस्तों। मार्केट से जब हम कोई मिठाई लाते हैं तो बहुत ही महँगी पड़ती है दोस्तों, और एक पाव करीब आपका ये ईज़िली पाँच से दस रुपये में आपका मिठाई बनके रेडी हो गया, जो बहुत ही सेफ़ है, बढ़िया है और स्वादिष्ट है दोस्तों। एक मैं आपको दिखा देती हूँ तो क्या दिक्कत है, एक बार घर पे इस तरीके से बिस्किट से ये मिठाई बनाइए दोस्तों और सबकी तारीफ़ लूटिए। गेस्ट को भी आप सर्व कीजिए, गेस्ट भी खुश हो जाएँगे। तो दोस्तों टेस्ट फ्लेवर बहुत बढ़िया है, ट्राई कीजिए। Bye bye, take care.